नमस्कार, welcome back to our channel angelspassion. आज हम बनाएंगे kadai paneer, या फिर आप उसे kadaipaneer masala भी बोल सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होता है। आज हम इसे बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में, और वो भी घर के रखे हुए कुछ सामानों से। आपको बाहर से कुछ भी लेकर नहीं आना पड़ेगा। जो लोग पनीर के लवर है वो तो रोज़ रोज़ पनीर के न्यू न्यू रेसिपीज़ खाना पसंद करते हैं, लेकिन जो पनीर पसंद नहीं करते हैं वो भी अगर इसी तरह से पनीर का रेसिपी बना करके खाएंगे तो उनको भी डेफिनेटली पसंद आएगी। तो फिर आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। kadaipaneer masala बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 350 ग्राम पनीर लिए हैं। इसे ऐसे स्क्वायर पीसेस में कट कर दिया है और एक ऑनियन और एक बड़ा सा कैप्सिकम को भी ऐसे स्क्वायर पीसेस में कट कर दिया है। अब हम इन सबको फ्राई करेंगे। पहले हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं। इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा red chilli powder half spoon और थोड़ा सा डालेंगे सॉल्ट और पनीर को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हमारा नमक और रेड चिली जो है वो पनीर से अच्छे से कोट हो जाए। यहाँ पर मैंने गैस ऑन करके पैन चढ़ा दिया है और उसमें 2 से 3 स्पून ऑयल भी डाल दिया है। ऑयल अभी हमारा गर्म हो गया है। हम सभी पनीर को डाल देते हैं और इसे थोड़ा फ्राई करके निकाल देते हैं। हम इसे शैलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, या फिर आपको पनीर फ्राई करना पसंद नहीं है तो आप उसे इसी तरह कच्चा भी करी में डाल सकते हैं। देखिए पनीर हमारा फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल देते हैं और उसी ऑयल में ही हम कैप्सिकम को फ्राई करके निकाल देंगे और उसके बाद ऑनियन को भी थोड़ा सा फ्राई करके निकाल देंगे। ऑनियन को भी मैंने फ्राई करके निकाल दिया है। अब मैं उसी पैन में ही और एक स्पून ऑयल डालूंगी और करी के लिए मसाला बनाएंगे और उसमें डाल दूंगी एक छोटी इलायची, 4 से 5 काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, 2 लौंग और एक कटे हुए प्याज, एक ग्रीन चिली और आधा मुट्ठी भर के काजू, 2 बड़ी टमाटो को मैंने कट करके डाल दिया है और एक स्पून डाल दूंगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट और थोड़ा सा डालूंगी नमक ताकि हमारा ऑनियन और टमाटो जो है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाए। आप ये रेसिपी बनाने के लिए पका हुआ लाल लाल टमाटो ही लीजिए ताकि आपके करी में अच्छा कलर आए। अब मैं इसे ढक के कुछ मिनटों के लिए पकाएंगे ताकि हमारा टमाटो और ऑनियन भी अच्छे से गल जाए। देखिए अब हमारा ऑनियन और टमाटो जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और उसे थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसका पेस्ट बनाएंगे।
देखिए, अब हमारा अनियन और टमाटो का मसाला जो है वो थोड़ा ठंडा हो गया है। अभी हम उसका पेस्ट बना सकते हैं। अब मैं इसका पेस्ट बना दिया है। अब मैं उसी पैन में ही और दो स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल हल्का सा गर्म होने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी दो बे लीव्स यानी कि तेज़पत्ता और दो टुकड़ा डाल देती हूँ दालचीनी, एक स्पून डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर। इससे हमारे करी में अच्छी कलर आएगी। तीखा आप आपके पसंद से डालिएगा और इस टाइम पे गैस के फ्लेम को लो पर ही रखिए, नहीं तो रेड चिली जो है वो बहुत ही जल्दी जल जाएगी। अब मैं इसमें डाल देती हूँ पिसे हुए मसाले। अब हम मसाला को अच्छे से भूनेंगे। मसाला और ऑयल जब तक सेपरेट ना हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। देखिए, अब हमारा मसाला भी अच्छे से भून गया है और ऑयल भी सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। हमारे मिक्सी में भी थोड़ा सा मसाला बचा हुआ था, मैं उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो मसाला भी इसमें डाल देती हूँ। और इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा फ्रेश क्रीम। ये मेरे घर की बनाई हुई फ्रेश क्रीम है, आप चाहे तो मार्केट वाली कुकिंग क्रीम भी डाल सकते हैं। अब हम इसे और थोड़ा टाइम के लिए भूनेंगे। अभी मैं इसमें डाल देती हूँ आधा स्पून हल्दी पाउडर और एक स्पून डाल दूँगी धनिया पाउडर और इसे मिक्स कर देते हैं और उसमें मैं डाल रही हूँ एक गिलास पानी। ये रेसिपी में हमें ग्रेवी को ज़्यादा पतला नहीं रखना है, थोड़ा थिक ही रखना है। इसीलिए आप पहले थोड़ा ही पानी डालिए, अगर आपको ज़्यादा ही ठीक लग रहा है तो बाद में आप और थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें से तेज़पत्ता निकाल देती हूँ और ग्रेवी के लिए मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ टेस्ट के अनुसार, क्योंकि पहले ही मैंने पनीर में और मसाले में नमक डाली थी। अब हम इसे ढक देंगे और पाँच से दस मिनट के लिए इसे उबाल आने देंगे। देखिए, अब हमारा मसाला अच्छे से उबल गया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ फ्राई किया हुआ कैप्सिकम, ऑनियन और पनीर को।
देखिए, ये अभी ही दिखने में कितना डिलीशियस और यमी लग रहा है। अगर आप इसे सच में बना करके खाएंगे तभी आपको इसका टेस्ट पता चल पाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कसूरी मेथी और थोड़ा सा डाल दिया है पनीर मसाला। आप कोई भी गरम मसाला डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मैं इसमें एक सीक्रेट चीज़ डाल रही हूँ, एक स्पून डाल रही हूँ देसी घी और एक स्पून डाल रही हूँ शुगर। ये दोनों डालना बिल्कुल ही ऑप्शनल है। अगर आप डालते हैं तो आपकी ये पनीर की रेसिपी और भी ज़्यादा लाजवाब और टेस्टी बनेगी। अगर आप डालना नहीं चाहते हैं तो आप उसके बिना भी बना सकते हैं और इसके बिना भी ये बहुत ही यम्मी लगता है। अब हम इसे ढक के फिर से पाँच दस मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि हमारे पनीर, कैप्सिकम, ऑनियन में मसाला अच्छे से कोट हो जाए। देखिए, ऑयल भी बाहर आ गया है और कितना यम्मी लग रहा है हमारा kadai paneer masala. आप इसे गर्मा गर्म प्लेन राइस हो, जीरा राइस हो, पुलाव हो, रोटी, नान या फिर पूरी हो या पराठा हो, किसी के साथ भी खा सकते हैं और ये बहुत ही यम्मी लगता है। आप भी इसी तरह से पनीर का ये रेसिपी बनाइए और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं श्योर हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी, क्योंकि मुझे भी पनीर इतना पसंद नहीं है, लेकिन जब से मैंने ये रेसिपी बनाया है तब से ये रेसिपी मेरा फेवरेट बन चुका है। और आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर कर दीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में जो बेल बटन है उसे भी ऑल पर क्लिक कर दे ताकि आगे आने वाले हमारे हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। मैं फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, thank you.